Jawbone का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Jawbone जो है वो जबड़े की हड्डी को कहा जाता है, यानी कि जो हमारा जबड़ा या जबड़े की हड्डी होती है, यानी कि जो दांतों का एक जगह पर रखने का काम जिस हड्डी का होता है, यानी कि जो हमारे मसूढ़े होते हैं उसके नीचे जो हड्डी होती है उस हड्डी को Jawbone कहा जाता है। यानी कि the jawbone also known as mandible, यानी कि Jawbone को ही मैंडिबल भी कहा जाता है, is the lower part of the skull that holds the lower teeth in place, यानी कि जो हमारे नीचे वाले दांत होते हैं वो ये Jawbone ही होल्ड करके रखती है। It plays a crucial role in chewing, speaking and facial structure, यानी कि ये जो है Jawbone जो होती है वो हमारे जबड़े के नीचे वाली हड्डी को, और जब भी हम कुछ खाते हैं तो ऊपर वाला जो हिस्सा है, ऊपर वाले जो दांत हैं वो एक ही जगह पर रहते हैं। जो हिलने का काम होता है, बोलते हुए हिले या फिर कुछ खाते हुए जो हिलता है, वो हमारा नीचे वाला जबड़ा ही हिलता है, यानी कि जिसको Jawbone कहते हैं। और the jawbone is the largest and strongest bone in the face and it forms the lower jaw. और जो Jawbone होती है वो हमारी सबसे स्ट्रॉन्ग बोन होती है, और फेस में, फेस की बोन्स की हम बात कर रहे हैं, जो हमारे गर्दन से ऊपर का हिस्सा है उसमें सबसे बड़ी बोन जो है Jawbone ही होती है, और ये सबसे स्ट्रॉन्ग बोन भी होती है जो हमारे फेस में होती है। और it forms the lower jaw, यानी कि और ये हमारा नीचे वाला जबड़ा जो है वो बनाती है। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।